और कैसी हो बिट्टो की मम्मी? अस ठीक, कल से पहरों में बहुत दर्द है क्यों? बहु से बोलो, वो दबाई की पहर अरे कहा मिन्नी की मम्मी? काम चोर है एक नंबर की पते आपको हाँ बिट्टो की मम्मी, मेरी बहु खुद सारा दिन सोती रहती है घर का कोई काम नहीं करती है, काम चोर एक नंबर की अरे ये भी तो ऐसी है, शौपिंग कराओ, मूवी दिखाओ, बस इसका यही लगा रहता है अरे बिट्टो की मम्मी, एक बात बोलू, अब गया, आपका और हमारा जमाना गया सही कहरी हो मिन्नी के मम्मी, हम तो अपनी सास के आगे जुबान तक नहीं खोलते थे और इनने देख लो, आज कल की बहु को तुम देख लो, कैसे जबान चलती है, चटपट चटपट अरे बस एक बार जबान खोलते थे जब खाना खाना होता था या पानी पीना होता था अरे अब वो बात कहां रह गई आज कल की लड़के जरा सा काम करती है ठग जाती है इतनी नासुक हो रखी है ये लड़किया और क्या और हम तो घर का काम करो कपड़े धो फिर उपले भी जातने जाते थे हम लोग कल शाम को बिट्टू के साथ बाहर गई थी घर पर आई मैंने का भू खाना बना दे पता है क्या कहने लगी हिर अरे कहती है मम्मी जी मेरा तो पेट भर गया गूल गप्पे खा के मैं तो डाइट पर हूं बताओ अरे इनके माबाप ने बिट्टू क मम्मी ने कुछ नहीं सिखाया बस आजकल फैशन करो और वो क्या बोलते हैं रील बना लो बस मरने दो बिट्टू के मम्मी अब तो मुझसे भी ना ये सा बहू के बुराई नहीं होती बिलकुल भी मैं सही बता रहे हूं छोड़ो हम तो ससंग चलते राम जी का नाम लेते है हाँ हाँ ये बात तो हम सही कह रही हूं चलो चलो थोड़ा राम नाम जपले हम उससे भी नहीं होती भावो की बुराई